जय श्री राम मित्रों, आपके अपने YouTube channel BhaktiRas पर आपका स्वागत है। दोस्तों, माँ शब्द सुनते ही संसार में शायद ही कोई ऐसा प्राणी हो जिसके हृदय में कोमल भावनाएं ना उमड़ने लगे। हर व्यक्ति के जीवन में माँ ही तो वह एकमात्र अस्तित्व है जो हर परिस्थिति में संतान को समझने, सुरक्षित रखने और साथ खड़े होने का भरोसा देती है। जन्म के बाद माँ के आंचल में स्वयं को सबसे सुरक्षित मानने वाला शिशु समय के साथ अधेड़ या वृद्ध हो जाए, तब भी माँ की गोद उसके लिए वैसी ही अमूल्य बनी रहती है। ऐसी मातृ शक्ति जगत जननी माँ गंगा ने अपने ही 7 पुत्रों को मौत के घाट उतार दिया था। बात अविश्वसनीय लगती है, पर महाभारत में इस कथा का उल्लेख मिलता है। माँ गंगा ने अपने ही पुत्रों को क्यों मार डाला? इसका जवाब आप इस वीडियो के माध्यम से जान सकते हैं। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इसी आशा के साथ चर्चा आरंभ करते हैं। एक दिन हस्तिनापुर के raja shantanu जंगलों में घूमने निकले और उनकी मुलाकात गंगा जी से हुई। गंगा की सुंदरता और उसकी निर्मलता देखते ही शांतनु उन पर मोहित हो गए और उन्होंने गंगा के सामने शादी का प्रस्ताव रख दिया। मन ही मन गंगा भी राजा शांतनु को पसंद करने लगी थी। उन्होंने शांतनु को शादी के लिए हाँ कह दिया, लेकिन ये शादी इतनी आसानी से होने वाली नहीं थी। गंगा ने शादी के लिए हाँ तो कहा ही, लेकिन साथ ही एक शर्त भी रखी। शर्त ये थी कि वो जो भी करेगी कभी भी उनसे किसी काम को करने की वजह नहीं पूछी जाएगी। अगर राजा इस वचन को तोड़ते हैं तो माता गंगा उन्हें उसी पल छोड़कर चली जाएंगी। शांतनु ने गंगा की ये शर्त तुरंत मान ली। इसके बाद बड़े ही धूमधाम के साथ हस्तिनापुर के raja shantanu ka vivah माँ गंगा से हो गया। बीतते समय के साथ उनके बीच प्रेम भी बढ़ता जा रहा था और उनके रिश्ते की डोर और मजबूत होती गई। कुछ साल बाद माँ गंगा को पहले पुत्र की प्राप्ति हुई, लेकिन गंगा ने अपने पुत्र को नदी में बहा दिया। राजा अपने वचन से बंधे थे, इसलिए उन्होंने गंगा से कुछ नहीं पूछा। समय तो गुजर रहा था, लेकिन ये बात शांतनु के मन में घर कर चुकी थी। इसके बाद राजा शांतनु को दूसरा पुत्र हुआ, लेकिन माँ गंगा ने उसे भी नदी में बहा दिया। महल में चारों ओर इस बात की चर्चा होने लगी, भला कोमल हृदय रखने वाली महारानी गंगा इतनी क्रूर कैसे हो गई। इसके बाद उन्हें जो भी संतान होती, माता सभी को नदी में बहा देती। ऐसा करते करते माता ने अपनी 7 संतानों को मार दिया। कुछ समय बाद राजा शांतनु और माँ गंगा के 8वीं संतान हुई। माता उसे लेकर नदी में बहाने निकली ही थी कि राजा शांतनु ने उन्हें रोक दिया और अपने वचन को किनारे रखकर उनसे पूछा, महारानी आपको क्या हो गया है? आप अपने ही पुत्रों के साथ ऐसा कैसे कर सकती है? आपने अब तक हमारे 7 पुत्रों को नदी में बहा दिया है और अब आप इस पाप को फिर से करने जा रही हैं। आखिर क्या वजह है जिसने एक माँ को इतना कठोर कर दिया?
raja shantanu से ये बातें सुनकर माता से रहा न गया। उन्होंने कहा, बस करिए स्वामी, आप ये सब क्या बोले जा रहे हैं? मैंने अपने कलेजे पर पत्थर रखकर अपने पुत्रों को खुद से दूर किया है। मैं कोई कठोर हृदय की मां नहीं हूँ, बल्कि अपने पुत्रों की भलाई के लिए ही मैंने ऐसा किया है। माँ गंगा ने बताया, मेरे आठों पुत्र वसु थे और इन्हें ऋषि वशिष्ठ ने श्राप दिया था, जिसकी वजह से अगर वे जीवित रहते तो उनको अपना सारा जीवन सिर्फ दुखों और कठिनाइयों के साथ ही बिताना पड़ता। अब आप ही बताइए, कोई माँ अपने पुत्रों को कष्टों में कैसे देख सकती है, वो भी पूरा जीवन। माता गंगा से ये बातें सुनकर शांतनु हैरान हो गए। गंगा ने कहा, स्वामी, लेकिन अब आपने अपना वचन ही तोड़ दिया, इसलिए अब मुझे आपको छोड़कर जाना होगा। मैं अपने इस आठवें पुत्र को आपको सौंपती हूँ। इतना कहकर माँ गंगा raja shantanu को छोड़कर वहां से चली गई। दोस्तों, हिंदू धर्म में वसु असल में इंद्र और विष्णु के अनुयायी माने जाते हैं, जो स्वर्ग में उनके साथ ही रहते थे। जिन अष्ट वसु का जिक्र यहाँ हुआ है, ये आठ वसु आठ अलग अलग चीजों को दर्शाते हैं, जैसे पृथ्वी, पानी, अग्नि, वायु, सूर्य, आकाश, चंद्रमा और सितारे। महाभारत के अनुसार इन आठ वासु में से एक प्रभास की पत्नी द्यू ने एक दिन जंगल में एक गाय को देख लिया। ये गाय कोई आम गाय नहीं थी, बल्कि ऋषि वशिष्ठ की गाय थी। प्रभास ने अपने अन्य सात भाइयों की मदद से इस गाय को चुरा लिया। ऋषि वशिष्ठ को जब ये पता चला तो उन्होंने इन सभी को श्राप दे दिया कि ये मृत्यु लोक में जन्म लेंगे। इसके बाद सभी वसु क्षमा के लिए ऋषि के पास पहुंचे और उन्होंने उनमें से सात को ये कहा कि वो अपने जन्म के एक साल के अंदर ही मृत्यु लोक छोड़ देंगे और इस श्राप का पूरा दंड प्रभास को भोगना होगा। आपको बता दें, महाराज शांतनु और माँ गंगा का ये आठवां पुत्र प्रभास ही आगे चलकर भीष्म के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। अपने पिता की खुशी के लिए उन्होंने आजीवन शादी न करने की प्रतिज्ञा भी ली थी और उनकी इसी भीषण प्रतिज्ञा की वजह से ही उनका नाम भीष्म पड़ा। वो कितने महान और शक्तिशाली थे, ये तो आपने महाभारत में सुना ही होगा। उन्होंने महाभारत के प्रलयंकारी युद्ध में पांडवों की सेना के छक्के छुड़ा दिए थे। दोस्तों, आशा है कि हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और इसी प्रकार की भक्ति कथाओं के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय श्री राम।